हेलो, आप देख रहे हैं self gyan और आज बात करेंगे कि आप जो एमबीए का registration करेंगे अभी re registration, तो इसमें इजी कोड कौन-कौन से हैं जो आपको लेने हैं और assignment कैसे डाउनलोड करना है वो पूरा बताएंगे सोल्ड वाले। तो चलो शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैं अभी बताऊंगा जिनका थर्ड सेमेस्टर अभी जनवरी से शुरू होने वाला है, ठीक है। अभी उन्होंने जनवरी में एडमिशन लिया था, जून तक पहला हो गया, जून से जुलाई से लेकर फिर दिसंबर तक उनका दूसरा सेशन हो गया है। एग्ज़ाम उनके 20 जनवरी से हैं, तो उनको क्या है अगले जनवरी से लेकर जून तक का 2022 के सेशन का registration करना अभी, यानी कि थर्ड सेमेस्टर का। तो उनके लिए कोड कौन-कौन से हैं मैं उनको बता देता हूँ। और वही आप जो है अच्छे से अगर करना चाहते हैं, मेरे पास कमेंट्स आ रही थी कि सर आप उसमें इजी कोड बताइए। जो थर्ड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट हैं उनको क्या करना है, M S ten, M S ninety five और एम एस हंड्रेड वो तो सारे कंपलसरी कोर्स है तीन, तो ये कोड तो आपको लेने ही है। अगर कोई एच आर एम में करना चाहता है तो एम एस ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी फोर तक वो दो कोड कोई भी उसको चूज करने हैं। तो अब इसमें क्या है, सॉफ्ट कोड पूछ रहे तो जो सबसे अच्छे कोड हैं इसमें वो ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री, अगर आप लेना चाहे तो एच आर एम वाले ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री ले लेना और ये एम एस हंड्रेड टेन और नाइन्टी फाइव ले लेना, ठीक है। अगर कोई फाइनेंस में करना चाहता है तो उसको अपने जो दो कोड है अपनी स्ट्रीम से जो सिलेक्ट करने हैं वो रहेंगे एम एस फोर्टी वन से लेके फोर्टी थ्री के बीच में, forty one, forty two, forty three. तो इसको क्या करना है, आप एम एस फोर्टी वन और फोर्टी टू ले सकते हैं। उसके बाद जो ऑपरेशन मैनेजमेंट है उसमें अगर आपको करना है वो फिफ्टी वन से लेके फिफ्टी फोर तक आप कोई दो कोड ले सकते हैं, तो उसमें आप फिफ्टी वन और फिफ्टी फोर ले सकते हैं, ये थोड़ा इजी कोड है। उसके बाद अगर किसी को मार्केटिंग में करना है तो मार्केटिंग में सिक्सटी वन से लेके सिक्सटी फाइव के बीच में आप कोई दो कोड ले सकते हैं। इसमें सिक्सटी टू और सिक्सटी फाइव अच्छे कोड हैं, सॉफ्ट हैं, इजी हैं, वो ले सकते हैं। उसके बाद अगर किसी को फाइनेंशियल मार्केट प्रैक्टिस में करना है तो उसके लिए एम एफ पी वन और टू बहुत अच्छे कोड है, वो उसमें से ले सकते हैं। और जो सेकंड सेमेस्टर के लिए registration करना, ये जो नए एम बी ए के स्टूडेंट हैं उनको काफ़ी डाउट था, तो उन्होंने क्योंकि अभी लेट एडमिशन लिया तो उनका सेशन जो है जुलाई से जून दिसंबर तक का है, तो उनके छः महीने कंप्लीट हो रहे हैं। तो अगले छः महीने का उनको registration करना है, फ़ीस पे करना है। अगले जो छः महीने हैं वो काउंट हो रहे हैं जनवरी बाईस से लेकर जून बाईस तक का, तो उसकी फ़ीस आपको इन सात कोड की आपको भरनी पड़ेगी चौदह हज़ार रुपये। और ये लास्ट डेट अभी थर्टी दिसंबर नवंबर दिखा रहा है, लेकिन ये दिसंबर तक की लास्ट डेट आपकी जाएगी। अगर अभी एडमिशन लेना है, री एडमिशन लेना है तो ले लो, नहीं तो अगले महीने ले लेना। तो आपके बाय डिफ़ॉल्ट कोड आएंगे MMPC 008, nine, ten, eleven, twelve, thirteen और फोर्टीन। ये बेसिक कोर्स है, सभी के लिए कंपलसरी है, चाहे बैंकिंग हो या बैंकिंग फाइनेंस हो। तो अब आप ओल्ड और न्यू दोनों स्टूडेंट समझ गए होंगे कि आपको कौन से कोड लेने हैं। अगर ये कोड नहीं आ रहे हैं तो आप registration ना करें, गलती ना करें, अदरवाइज़ फिर आपकी फ़ीस ख़राब हो जाएगी और आपको कोड चेंज करने पड़ेंगे, फिर दोबारा फ़ीस आपको देनी पड़ेगी। फिर भी अगर आपको कोई इशू आता है तो कमेंट कर सकते हैं, और गलती नहीं करनी किसी भी चीज़ में इस तरीके से।
और असाइन, अब बात हुई Solved Assignment की एमबीए की, तो मैं सारे असाइनमेंट के जो लिंक है वो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आपको उसको लिख के, क्योंकि वो सोल्ड है तो कुछ छोड़ देना, कुछ लिख लेना, जितना आप जल्दी लिख सको। 20 नवंबर से पहले पहले आप इसको सबमिट कर देना लिख के। अदरवाइज़ आप जो 20 जनवरी से एग्ज़ाम है, चाहे नए स्टूडेंट हो या पुराने एमबीए वाले हो, वो नहीं दे पाएंगे एग्ज़ाम, एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भर पाएंगे। एग्ज़ाम फॉर्म वही भर सकते हैं जिन्होंने ऐसे अपने असाइनमेंट सबमिट कर दिया है, और फिर आप, आपका ये चांस ख़राब हो जाएगा। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन से आप जो है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से डाउनलोड करके लिख के जल्दी से अपने स्टडी सेंटर पे कॉलेज में जमा कर दें।